चैप्टर में हमने स्टार्ट किया था तो उसमें हमने देखा था क्लासिफिकेशन ऑफ कैपिटल शेयर्स, जिसमें से हमने क्या क्या देख लिया था, ऑथोराइज्ड और नॉमिनल या रजिस्टर्ड कैपिटल तीनों एक ही हैं, वो देख लिया था हमने। इशूड एंड अनइशूड कैपिटल देख लिया था, सब्सक्राइब्ड एंड अनसब्सक्राइब्ड देख लिया था, इतना हमने देख लिया था। इसके डेफिनेशन के थ्रू हमने देखा था, इसे पूरा अच्छे से समझा था। बहुत ही सिंपल टॉपिक है। अब प्रीवियस lecture अगर आपने नहीं देखा होगा तो ज़रूर देख लेना, उसका लिंक मैं इस वीडियो के नीचे दे, दे दूँगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स के नीचे, तो आप ज़रूर देख लेना पहले उस वीडियो को, उसके बाद ही ये वीडियो देखना आप। तो यहाँ पे हमें करना था called up capital and un uncalled capital and reserve capital से, ये हमने ये यहाँ से हमें करना था। तो हम देखते हैं पहले कॉल्ड अप कैपिटल मतलब क्या है, अनकॉल्ड कैपिटल क्या है, रिजर्व कैपिटल क्या है, उसे पढ़ लेते हैं, फिर हम समझते हैं इसके एग्जाम्पल को, ये किस तरीके से समझना है। बहुत ही सिंपल वे से मैं आपको समझा रही हूँ, I hope कि आपको बहुत अच्छे से समझ में आएगा। सो, यहाँ तक हमने देख लिया था, देख रहे हैं आप सब्सक्राइब एंड अनसब्सक्राइब भी यहाँ तक हमने देख लिया था। अब डी हम देखते हैं called up capital, uncalled capital and reserve capital. So called up capital क्या है? At the time of issue full value of the shares is usually not demanded by the company. जब इशू कर दिया कंपनी ने का शेयर को, तो उसे पूरा का पूरा ज़रूरत नहीं है कंपनी को, जैसे जैसे ज़रूरत होगी वैसे वैसे वो अपना कैपिटल उस जो शेयर होल्डर हैं, जिसने शेयर होल्ड किया, मतलब कि जिसने शेयर ख़रीदा, सब्सक्राइब किया, जो ख़रीद लिया, तो वो क्या हो गया, शेयर होल्डर हो गया। तो शेयर होल्डर से जितनी ज़रूरत होगी उतनी ही कंपनी पैसे मंगाएगी। Okay, company collects the full value of shares in installment as per is requirements of fund. जैसे जैसे उसे रिक्वायरमेंट होगी, रिक्वायर होगा कंपनी को, उस तरीके से इंस्टॉलमेंट में वो पैसे मंगाएगी शेयर होल्डर से। Its installment is called as calls. तो हर इंस्टॉलमेंट को क्या कहा जाता है, calls. Called up capital is that part of subscribed capital. तो ये किसका कैपिटल, किसका पार्ट है, सब्सक्राइब्ड कैपिटल, क्योंकि जिसने सब्सक्राइब किया है, जिसने शेयर खरीद लिया है, उसी का पार्ट है ना, उसी से पैसे मंगाएंगे। इसलिए कॉल्ड अप कैपिटल किससे मंगाएंगे, जो सब्सक्राइब किया हुआ है, जो शेयर खरीद लिया है, तो इसीलिए वो सब्सक्राइब कैपिटल का पार्ट है। क्या, called up capital subscribe capital का पार्ट है। Which a company has called और demanded to be paid by the share holder. ये शेयर होल्डर के द्वारा पे किया जाता है कंपनी को। The balance capital which is not demanded from the shareholders is called as uncalled, uncalled capital. तो यहाँ पे कंपनी को जितनी ज़रूरत है वो कॉल कॉल करके बुलाएगी, एप्लीकेशन के थ्रू बुलाएगी, तो लोग आएंगे, कुछ अपने पैसे दे देंगे कंपनी को, और जो नहीं देंगे, जो मतलब कि कंपनी जिसे जिससे नहीं बुला रही है, जिसको नहीं बुला रही पैसे के लिए, तो वो क्या हो गया, uncalled capital. And reserve capital क्या है, reserve capital is a part of uncalled capital. Reserve part, reserve किसका है, capital is a part of uncalled capital. जो अनकॉल्ड कैपिटल है वही क्या है, उसी का पार्ट है रिजर्व कैपिटल। वो हम एग्जाम्पल के थ्रू अभी देखते हैं।
A company can decide to keep aside a part of its uncalled capital to be called up only at the time of winding up of a company to meet its financial requirements. मतलब कि ये रिजर्व कैपिटल क्यों रख रही है शेयर होल्डर्स के पास कि एक एक परसेंट वो इसलिए रख रही है, एक यहाँ पे इसलिए रख रही है क्योंकि जब कंपनी का वाइंडिंग अप होने लगेगा, कंपनी के कंपनी को पैसे की कमी होगी, उसे और फाइनेंशियल रिक्वायरमेंट होगी, तो यहाँ पे वो पैसे अपना रेज कर सकती है। एग्जाम्पल के थ्रू देखते हैं। एम लिमिटेड कंपनी जिसका एग्जांपल हम देख रहे हैं, कॉल्ड अप उसने कैपिटल किया इतना वन लाख फिफ्टी थाउजेंड, उसका इक्विटी शेयर कितना है थर्टी थाउजेंड, जो कि उसने टेन रुपीज़ का वैल्यू है, लेकिन यहाँ पे वो क्या कर रही है इंस्टॉलमेंट पे मंगा रही है, मतलब फाइव रुपीज़ का ही बोल रही है ठीक है मुझे इंस्टॉलमेंट पे पैसे चाहिए, मुझे पूरे पैसे नहीं चाहिए अभी, आप क्या करो कि दस रुपये का जो है वो मुझे हर शेयर को, एक शेयर को पाँच रुपये पे ही दो, मतलब कि पाँच रुपये पे उसने एक एक शेयर मंगा लिया। तो यहाँ पे उसने इतने पैसे मंगा लिए। If the company decide to keep rupees one per share as capital to be collected at the time of the winding up to reserve capital will be thirty thousand, that is thirty thousand uh, equity shares of rupees ten each where rupees one per share is kept on reserve capital. Uncalled capital will be one lakh twenty thousand, that is thirty thousand equity shares where four rupees four per share which will be called up in future. अब हम देखते हैं एग्जाम्पल में इसको समझते हैं। सी देखते हैं एग्जाम्पल में मैंने आपको बताया था कि कॉल्ड अप कैपिटल किसका पार्ट है, सब्सक्राइब कैपिटल का। तो यहाँ पे हम देखते हैं कि जितना कंपनी को ज़रूरत है, उसे नीड है इतने पैसे की, सपोज़ यहाँ पे थर्टी थाउजेंड इक्विटी शेयर्स में से वो चाहती है कि पाँच रुपये का ही, दस रुपये का नहीं, पाँच रुपये इंस्टॉलमेंट में मंगा रही है तो उतना ही मंगा रही है, तो कितना हुआ उसका वन लाख फिफ्टी थाउजेंड, मतलब कि जितना उसे ज़रूरत है उतना कंपनी मंगाया। अब कंपनी सोच रही है इतना मैं बाद में मंगाऊँ जब मुझे ज़रूरत होगी, तो ये हो गया अनकॉल्ड कैपिटल, देख सकते हैं आप कितना है उसका अमाउंट। और उस चार मतलब कि इतना इतना वो रख रही है, चार के चार के लिए दस का उसने रखा है, दस रुपये का एक शेयर है, तो वो क्या कर रही है कंपनी पाँच का यहाँ पे मंगा रही है, चार का वो रख रही है और एक का वो रिज़र्व के लिए रख रही है ताकि वाइंडिंग अप के टाइम उसे कंपनी में अगर कुछ पैसे की ज़रूरत है, नीड है, तो वो इसे यूज़ कर सके इस तरीके से। ओके, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं अमाउंट आप यहाँ इसे भी कैलकुलेट करते जाइएगा। मेन इंपॉर्टेंट इसमें आपको ये टॉपिक समझना, subscribe capital, unsubscribe, called up capital, ये सब क्या है, बाकी सब चीज़ें तो आप अकाउंट्स में कैलकुलेट करना सीख जाएंगे। ओके, तो ये हो गया called up capital, uncalled capital and reserve capital. Company जो पैसे चाह रही है जितना उसे चाहिए, तो यहाँ पे वो कॉल्ड अप कैपिटल हुआ, मतलब कि वो कॉल करके बुला रही है कि मुझे इतना पैसा चाहिए, इंस्टॉलमेंट पे चाहिए, तो और यहाँ पे वो इतना पैसा रख रही है क्योंकि उसके फ्यूचर में, इन फ्यूचर उसे काम आएगा, तो इतना वो पैसे नहीं मंगा रही है, तो वो अनकॉल्ड कैपिटल एंड इतना वो वन परसेंट, तो यहाँ पे वो ना five four nine and one ten, तो हो गया टेन रुपये का जो टेन रुपीज़ का उसका फेस वैल्यू जो है उतना उसका हो रहा है। अब हम देखते हैं paid up capital and calls in arrears, यही दो पॉइंट बचे हैं, देख लेते हैं।
Paid up capital and calls in arrears. Paid up capital is the total amount of money actually paid up by the shareholders when the company has called up or demanded them to pay. Paid up total amount होता है जो पैसे एक्चुअली पे किया गया, जो कंपनी को, जो शेयर होल्डर जिन लोगों ने शेयर खरीदे कंपनी के, जितना उन लोगों ने पैसे दिए कंपनी को या जितना डिमांडिंग डिमांड था कंपनी को जो पे किया गया कंपनी को, वही क्या है पेड अप कैपिटल। मतलब कि जो उसे शेयर होल्डर ने पे कर दिया, उतना पैसा उसे चाहिए था कंपनी का, उतना शेयर होल्डर्स ने उसे दे दिया। The amount not paid up by the shareholders is called up as call calls in arrears और अनपेड कॉल्स। और जो पैसा कंपनी ने चाहा, ठीक है, कंपनी ने इतना मंगाया बट शेयर होल्डर्स ने उसे पैसा दिया नहीं, कॉल अप करने के बाद, मतलब कॉल करने के बावजूद भी जो शेयर होल्डर्स हैं कंपनी को पैसे नहीं दे रहे हैं, तो ये क्या हो जा रहा है आपका calls in arrears. Every shareholders has to pay calls as and when the company demands. तो हर शेयर होल्डर की का यहाँ पे एक मतलब कि उनका फ़र्ज़ है, उनको ये करना ही है कि जब कंपनी चाह रही है या कोई आपसे पैसे मांग रही है शेयर होल्डर से, तो आपका काम है, आपका फ़र्ज़ है कि उनको उनके डिमांड पे आप पैसे पे करो। Okay, failure to pay the calls may lead to forfeitures of shares. लेकिन अगर कंपनी मांग रही है पैसे, कॉल अप करके पैसे मंगा रही है, बट फिर भी अगर शेयर होल्डर्स, कुछ शेयर होल्डर्स ऐसे हैं जो कि फेलियर हो रहे हैं, पैसे नहीं दे पा रहे हैं, तो वो क्या हो जा रहा है, leads to forfeitures of shares. तो यहाँ पे फॉरफीचर्स मीन्स की फॉरफीचर्स ऑफ शेयर्स की ये क्या हो जा रहा है, फेल हो जा रहे हैं। और फॉरफीचर्स मीन्स क्या होता है, फॉरफीचर्स मीन्स होता है compulsory cancellation of shares, means कि कम यहाँ पे जो कंपनी है वो आपके शेयर को कैंसिल कर देती है। यहाँ पे कंपलसरी कैंसलेशन ऑफ शेयर्स कर देती है कंपनी। तो इसका मतलब क्या होता है, taking away of shares by a company due to non payments of calls. तो यहाँ इसका मतलब यही कि कंपनी को जब पे नहीं कर पाते, उसे कॉल करने में भी कंपनी को पैसे नहीं मिलते, तो जो शेयर होल्डर्स हैं उनके शेयर को वो कैंसिल कर देती है company. M Limited company has made a call of rupees five share, five per share. So if the all the shareholders have paid the calls, then the paid uh, uh, paid up capital will be rupees one lakh fifty thousand thirty thousand equity shares rupees five per shares. But if for example thirty thousand equity shares uh, calls are not paid, then the paid up capital, ये जो यहाँ पे है यही है वहाँ पे जो कि हम देखने वाले हैं, देख लेते हैं फटाक से। यहाँ पे पेड अप कैपिटल हमने बात किया कि पेड अप कैपिटल यहाँ पे कॉल कॉल्ड अप किया, यहाँ पे कंपनी ने कुछ पैसे मंगाए, इसी का पार्ट है ये, इसी का पार्ट है। तो जब कंपनी पैसे मंगा रही है शेयर होल्डर से, तो कुछ लोगों ने यहाँ पे तो जैसे कि थर्टी थाउजेंड इक्विटी शेयर्स उसने मंगाए थे, थर्टी थाउजेंड उसने पैसे मंगाए थे, तो यहाँ पे क्या किए कुछ लोगों ने ट्वेंटी थाउजेंड इक्विटी शेयर्स वाले लोगों ने पैसे पे किए, जबकि यहाँ पे टेन थाउजेंड इक्विटी शेयर वालों ने पैसे पे नहीं किए। मतलब कि पेड अप कैपिटल मीन्स कि इतने पैसे पैसे तो उसे मिल गए, इतने में से डेढ़ लाख में से उसे एक लाख पैसे तो मिल गए, बट यहाँ पे वार्निंग देने के बावजूद, कॉल करने के बावजूद कुछ शेयर होल्डर्स ने, मतलब उसका ten thousand equity share holders ने यहाँ पे उसे पैसे नहीं दिए। तो मतलब यहाँ पे एक लाख तो मिल गए बट फिफ्टी थाउजेंड उसे नहीं मिले। समझ रहे हैं आप? तो यही है कि यहाँ पे जो उसे उसने इतना पैसे मंगाए थे, इतना पैसे नहीं, इक्विटी शेयर में से इतना पैसे उसने मंगाए थे, डेढ़ लाख उसने बोले थे मुझे चाहिए, तो यहाँ पे उसे इतने पैसे मिल गए बट इतने पैसे उसे नहीं मिले। उसका ट्वेंटी थाउजेंड इक्विटी शेयर के जो होल्डर्स थे उसने पैसे दे दिए फाइव रुपीज़ के, फाइव रुपीज़ मतलब पर शेयर, बट इतने इन लोगों ने नहीं दिया। तो यही क्या हो गया, कॉल्स इन अरियर्स, तो इन लोगों ने पैसे नहीं दिए। एक बार आप ब्रीफ में देख लीजिए फटाफट। देखिए यहाँ पे ऑथराइज्ड कैपिटल हमें पता है कि जो पूरा एक अमाउंट, फिक्स अमाउंट जो कि कंपनी एमओए में लिखवाती है, इसमें से वो कुछ यहाँ पे इशू करती है पैसे और कुछ वो इन फ्यूचर के लिए रख देती है कि बाद में वो, क्योंकि एक साथ वो सारे कैपिटल शेयर इशू नहीं कर सकती। यहाँ पे कुछ उसके सब्सक्राइब होते हैं और कुछ अनसब्सक्राइब, कुछ लोग उसके कंपनी कंपनी का शेयर कुछ लोग सब्सक्राइब करते हैं और कुछ लोग अनसब्सक्राइब करते हैं, नहीं खरीदते हैं। और यहाँ पे कंपनी जब जो लोग जो लोग शेयर यहाँ पे उसके सब्सक्राइब कर दिए होते हैं तो कंपनी उन लोगों से पैसे मंगाती है, कितना इंस्टॉलमेंट पे, पूरा नहीं मंगाती, हाफ मंगाती, इंस्टॉलमेंट में करके मंगाती, इंस्टॉल ओके। और यहाँ पे वो क्या करती है, कुछ फ्यूचर के लिए रख देती है कि बाद में वो मंगाएगी, और यहाँ पे वन वो मतलब कि थोड़ा सा इक्विटी शेयर अपना रख देती है इन फ्यूचर के लिए जब उसे ज़रूरत पड़ेगी, एज अ रिजर्व कैपिटल रखती है। बाद में क्या करती है कंपनी कि या कंपनी को क्या यहाँ पे क्या होता है कि जब वो जितने लोगों से जितना उसके कॉल्ड अप कैपिटल, जिन लोगों से उसने पैसे मंगाए, कुछ लोगों ने यहाँ पे पैसे पे कर दिए और कुछ लोगों ने पैसे यहाँ पे पे नहीं कर दिए, तो यहाँ पे उनके शेयर कैंसिल हो जाते हैं। तो ये रहा पूरा कॉन्सेप्ट। आई होप कि आपको बहुत अच्छे से समझ में आएगा। तो आपको ज़रूरत है कि जो पहला वाला lecture है वो आप ज़रूर देख लेना, इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दे दूँगी, तो आप ज़रूर देख लेना। और नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे IssueOfShares। I hope कि आपको ये बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। अगर आपको बिल्कुल अगर कुछ भी डाउट हो तो बिल्कुल आप बेफिक्र होकर कमेंट करके पूछ सकते हैं कि क्या आपको यहाँ पे आ, कुछ भी डाउट है, प्रॉब्लम है, आप पूछ सकते हैं। Thank you so much.